आज की इस वीडियो का टॉपिक है problem on consolidated statement of comprehensive income. इस वीडियो में हम जानेंगे कि consolidated statement of comprehensive income को किस तरह से बनाया जाता है और ये स्टेटमेंट क्या होती है। तो जैसे कि अपनी लास्ट वीडियो में हमने कंसोलिडेशन के बारे में सीखा था कि कंसोलिडेशन एक ऐसा प्रोसेस है जिसके थ्रू डिफरेंट कंपनीज का, मतलब दो या दो से ज़्यादा कंपनीज का फाइनेंशियल डेटा कंबाइन किया जाता है। उस प्रोसेस को कंसोलिडेशन कहा जाता है और जिस स्टेटमेंट में इस फाइनेंशियल डेटा को रिप्रेजेंट किया जाता है उसे कहा जाता है Consolidated Financial Statement. अब यहाँ पे हमने जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनानी है वो है स्टेटमेंट ऑफ कंप्रिहेंसिव इनकम। इसमें हम क्या करते हैं कि फाइनेंशियल डेटा को कंबाइन करते हैं, लेकिन कौन सा फाइनेंशियल डेटा? जो इनकम और एक्सपेंसेस से रिलेट करता है। कंपनी की जितनी इनकम या एक्सपेंस है पेरेंट और सब्सिडरी का, उसको कंबाइन करके जो स्टेटमेंट बनाई जाती है उसे कहा जाता है consolidated statement of comprehensive income. अब पेरेंट और सब्सिडरी क्या होती है और इसमें किस तरह से डेटा को कंबाइन किया जाता है, उसके लिए हम अगर एक एग्जांपल में बात करें तो एक कंपनी है Ali limited company. Ali limited company चाहती है कि वो किसी दूसरी कंपनी को एक्वायर करे और हम ये कंसोलिडेशन में सीख चुके हैं कि जब भी मर्जर या एक्विजिशन होता है तब company consolidated statement of comprehensive income या कोई भी Consolidated Financial Statement बनाती है, क्योंकि उसमें डिफरेंट कंपनीज का डेटा को कंबाइन करना होता है। अब यहाँ पे हम एज्यूम कर लेते हैं कि Ali limited company Mahad limited company को एक्वायर करना चाहती है और Ali limited company Mahad limited company का 75% शेयर जो है वो एक्वायर करना चाहती है। तो यहाँ पे जो कंपनी दूसरी कंपनी को परचेज कर रही है या एक्वायर कर रही है उसे हम कहेंगे कि ये पेरेंट कंपनी है, और जिस कंपनी को एक्वायर कर रही है पेरेंट कंपनी उस कंपनी को कहेंगे कि ये इसकी सब्सिडरी है। और सब्सिडरी क्या होती है? जब एक कंपनी दूसरी कंपनी में मोर देन 50% इन्वेस्ट करती है, उसका शेयर हासिल करती है, तो उसे कहा जाता है कि ये कंपनी पेरेंट कंपनी की सब्सिडरी है। जिस तरह यहाँ पर 50% से अबव है, 75% शेयर है, तो इसे हम कहेंगे कि ये Mahad limited company Ali limited company की सब्सिडरी कंपनी है। और अब क्योंकि 50% से अबव जब कंपनी के पास शेयर जाता है, जब वो सब्सिडरी बन जाती है तो पेरेंट कंपनी का कंट्रोल होता है सब्सिडरी पर, वो सब्सिडरी से रिलेटेड डिसीजन मेकिंग कर सकती है। तो जहां पे कंट्रोल होगा वहां पे Consolidated Statement बनेगी। अब यहाँ पे क्योंकि 75% शेयर है तो कंट्रोल है अली लिमिटेड का, तो अली लिमिटेड अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को महद लिमिटेड कंपनी के साथ कंबाइन करके बनाएगी।
अब इसी टॉपिक पे अगर हम एक क्वेश्चन को देखें तो क्वेश्चन है Saqib limited and Furqan limited company का, जिसके लिए रिक्वायर किया गया है कि प्रिपेयर करें consolidated statement of comprehensive income for the year ended 31 December 2018। कहा यह जाता है कि consolidated statement of comprehensive income बनाएं और 31 दिसंबर 2018 के लिए हमने ये स्टेटमेंट बनानी है, जिससे रिलेटेड डेटा यहाँ अबव दिया हुआ है, जिसमें ये कहा जाता है कि set out below are the draft statement of comprehensive incomes of Saqib Limited and its subsidiary company Furqan Limited. यहाँ पे कंपनी ने हमें खुद ही बता दिया है कि साकिब लिमिटेड पेरेंट है और उसकी सब्सिडरी जो है वो फुरकान लिमिटेड है। साथ ही कहा जाता है for the year ended 31 December 2018 कि जो ड्यूरेशन है इनकी पेरेंट सब्सिडरी का वो 31 दिसंबर 2018 पर है और ये कंप्रीहेंसिव इनकम इसी ईयर एंड के लिए दी गई है। On, on 1st January 2017, Saqib Limited purchased 75,000 ordinary shares in Furqan Limited. ये कहा जाता है कि दो साल पहले जो है वो कंपनी को एक्वायर किया था साकिब लिमिटेड कंपनी ने, तो 75,000 शेयर्स जो हैं वो एक्वायर कर लिए थे फुरकान लिमिटेड में। अब यहाँ पर प्रॉपर परसेंटेज नहीं दी गई कि कितनी जो है वो शेयर होल्डिंग है, बस सिर्फ नंबर ऑफ शेयर प्रोवाइड किए गए हैं। Purchase 75,000 ordinary shares in Furqan Limited from an issued share capital of 100,000 ordinary share of rupee 1. और साथ ही यहाँ पर यह बताया गया है कि फुरकान लिमिटेड के टोटल 1 लाख ऑर्डिनरी शेयर्स हैं, जिनमें से 75,000 शेयर्स जो हैं वो साकिब लिमिटेड कंपनी ने परचेज कर लिए हैं। तो यहाँ तक के डेटा के मुताबिक हमें ये पता चलता है कि इनका ग्रुप स्ट्रक्चर क्या है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर ग्रुप स्ट्रक्चर बनाएंगे, जिसमें ऊपर जो है वो सबसे पेरेंट कंपनी का नेम लिखेंगे जो कि साकिब लिमिटेड कंपनी है, और फिर साकिब लिमिटेड कंपनी जिस कंपनी को एक्वायर कर रही है उसको हमने यहाँ पर मेंशन कर देना है। तो Saqib limited company Furqan limited company को एक्वायर कर रही है और फुरकान लिमिटेड कंपनी के टोटल 100,000 शेयर्स हैं और 75,000 शेयर्स जो है वो हासिल कर रही है, परचेज कर रही है साकिब लिमिटेड कंपनी। तो अब साकिब लिमिटेड कंपनी का शेयर निकालने के लिए हम क्या करेंगे कि 75,000 को 100,000 से डिवाइड कर देंगे और मल्टीप्लाई कर देंगे 100 से, तो हमें परसेंटेज पता चल जाएगी कि कितने परसेंट शेयर होल्डिंग है साकिब की फुरकान लिमिटेड में। तो यहाँ पे जब हमने इसको कैलकुलेट किया तो 75% शेयर होल्डिंग आ गई। तो यहाँ तक हमने कंपनी का जो पहल, कंपनी की जो पहली वर्किंग है उसको कंप्लीट कर लिया है, जिसमें हमने ग्रुप स्ट्रक्चर देखा है कि साकिब और फुरकान लिमिटेड का ग्रुप स्ट्रक्चर क्या है।
उसके बाद यहाँ पे डेटा दिया गया है कंपनी का, जिसमें revenue, cost of sales, gross profit, operating expenses, profit from operations, finance cost या इसे को इंटरेस्ट भी कहा जाता है, प्रॉफिट दिया गया है, फिर टैक्स और प्रॉफिट फॉर द ईयर दिया गया है। हमने क्या करना है कि कंसोलिडेशन में इन तमाम को हमने कंबाइन कर लेना है। तो सबसे पहले रेवेन्यू को कंबाइन कर लेते हैं। इसके लिए हमने यहाँ पर consolidated statement of comprehensive income का फॉर्मेट बना लिया है, जिसमें सबसे पहले हमने लिख दिया है जिस कंपनी के लिए ये स्टेटमेंट बन रही है। तो क्योंकि parent company Saqib limited company है तो हमने साकिब लिमिटेड कंपनी का नेम मेंशन कर दिया। उसके बाद जो स्टेटमेंट बना रहे हैं वो है consolidated statement of comprehensive income, statement का नाम लिख दिया और जिस टाइम पीरियड के लिए ये स्टेटमेंट बन रही है उसको हमने यहाँ पर मेंशन कर दिया कि 31 दिसंबर 2018 के लिए हमने ये स्टेटमेंट बनानी है। तो सबसे पहला जो पॉइंट आता है वो आता है रेवेन्यू से रिलेटेड। तो सबसे पहले हम यहाँ पर लिख देंगे कि रेवेन्यू जो है वो हमने कैलकुलेट करना है। अब अगर रेवेन्यू को देखें तो रेवेन्यू जो है वो साकिब लिमिटेड का 600,000 रुपीस है और फुरकान लिमिटेड का 300,000 रुपीस है। लेकिन साथ ही साथ नीचे आए तो कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन प्रोवाइडेड है जिसमें हम वन बाय वन इसको पढ़ेंगे और साथ ही साथ जहां पर इसने एडजस्ट होना है वहां पर इसकी एडजस्टमेंट करेंगे। तो यहाँ पर दिया गया है कि during the year Furqan limited sold goods to Saqib limited. अब क्योंकि यहाँ पर सेल्स की बात आ रही है तो ये चीज जो है पहली जो एडजस्टमेंट है वो रेवेन्यू से रिलेटेड है। मजीद ये कहा जाता है कि ये जो सोल्ड की गई हैं फुरकान लिमिटेड ने जो सेल की हैं साकिब लिमिटेड को गुड्स, वो 20,000 रुपीस की है और making a markup of 1/3, जिसके ऊपर जो प्रॉफिट है, मार्कअप है वो 1/3 है। मार्कअप जो है वो कॉस्ट पे होता है। Only 20% of these goods were sold before the end of the year, the rest were still in inventory. इसमें यह कहा जाता है कि सिर्फ और सिर्फ 20% हिस्सा इन गुड्स का जो है वो सेल किया गया है और बाकी जो है वो अभी भी इन्वेंट्री में मौजूद है। तो जितना रेवेन्यू अर्न किया है इंटर कंपनी ट्रांजैक्शंस में, कंसोलिडेशन के रूल के मुताबिक हमने इंटर कंपनी की जो ट्रांजैक्शंस होती हैं, मतलब पेरेंट और सब्सिडरी ने आपस में जो भी ट्रांजैक्शन की होती है उसको कैंसिल करेंगे, क्योंकि अगर एक कंपनी की ये सेल है तो दूसरी कंपनी के लिए वही पैसों की परचेज है। तो क्योंकि बीस हजार रुपए की गुड्स सेल की गई हैं तो यहाँ पे हम जब रेवेन्यू को ऐड करेंगे तो 600,000 जो साकिब लिमिटेड का है उसमें प्लस करेंगे 300,000 जो कि फुरकान लिमिटेड का है, और ये जो 20,000 है ये इंटर ग्रुप ट्रांजैक्शन है, इसलिए हम इसको यहाँ से एलिमिनेट कर देंगे। तो स्टेटमेंट में हमने जो रेवेन्यू रिकॉर्ड करना है वो इस तरह से हो जाएगा कि साकिब लिमिटेड का, फुरकान लिमिटेड का और उसमें से इंटर कंपनी ट्रांजैक्शन को लेस कर देंगे। जब हम इसको ऐड लेस करेंगे तो ये रेवेन्यू जो आ जाएगा वो आ जाएगा 880,000 रुपीज का।
अब यहाँ तक जो है वो रेवेन्यू हमने कैलकुलेट कर लिया है। अब हम चलते हैं कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड की तरफ। अगर इसको कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड भी कहा जाता है और कॉस्ट ऑफ सेल्स भी कहा जाता है, तो यहाँ पर अगर कॉस्ट ऑफ सेल्स देखें तो वो साकिब लिमिटेड की थ्री सिक्सटी थाउजेंड रुपीज है और फुरकान लिमिटेड की वन फोर्टी थाउजेंड रुपीज है। सबसे पहले तो ये कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड इन दोनों की ऐड हो जाएगी, लेकिन साथ ही साथ इस कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड में ये जो ट्रांजैक्शन है जिसमें रेवेन्यू इन्वॉल्व था, इसमें इस रेवेन्यू से रिलेटेड कुछ कॉस्ट भी इन्वॉल्व होगी, तो उससे रिलेटेड अनरियलाइज्ड प्रॉफिट भी होगा। तो हमने क्या करना है कि जो सेकेंड वर्किंग है उसको अनरियलाइज्ड प्रॉफिट के लिए परफॉर्म करना है, जिसमें से हम इन्वेंट्री को भी इजीली कैलकुलेट कर सकेंगे। तो अगर देखा जाए तो कहा यह जाता है कि 20% इसमें से सेल की गई है, बाकी रिमेनिंग है। तो जब हमने 100 में से 20 को लेस कर दिया तो 80% रिमेनिंग रह गई, मतलब 80% अभी भी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड बाकी है, जिसको हम यहाँ पर स्टेटमेंट में रिकॉर्ड करेंगे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे कि हम लिख देंगे अनरियलाइज्ड प्रॉफिट को कि वो ट्वेंटी रुपीज, हम ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज जो हैं वो गुड सेल की गई हैं, जिसमें से एटी थाउजेंड की इन्वेंट्री अभी भी बाकी है। और जो मार्कअप बताया जाता है वो कहा जाता है कि one divided by three one third है, तो जो आ जाता है थर्टी थ्री परसेंट या जीरो पॉइंट थ्री थ्री थ्री। तो यहाँ पर थर्टी थ्री परसेंट हम अनरियलाइज्ड प्रॉफिट को करेंगे, और क्योंकि इस ये जो ट्वेंटी रुपी, ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज हैं इनमें प्रॉफिट भी है और कॉस्ट भी है, हंड्रेड कॉस्ट है और ऊपर थर्टी थ्री परसेंट उसके ऊपर प्रॉफिट है, तो टोटल हो गया वन थर्टी थ्री परसेंट। तो जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे यहाँ पर तो ये आ जाएगा फोर थाउजेंड रुपीज का अनरियलाइज्ड प्रॉफिट, मतलब इस बीस हजार रुपए की जो सेल की गई है उसमें से एटी परसेंट हिस्सा अभी भी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड का बाकी है, जो कि फोर आ रहा है। तो हमने क्या करना है कि इस फोर को अनरियलाइज्ड प्रॉफिट को अपनी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड में एडजस्ट करना है। तो सबसे पहले तो क्या करेंगे कि यहाँ पे हम लिख लेते हैं कि कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड है हमारे पास, और उस कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड में क्या है, यहाँ इन दोनों कंपनीज का हिस्सा है कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड में, और साथ ही साथ कुछ एडजस्टमेंट्स भी हैं, जिनमें जो पहली एडजस्टमेंट हमने फाइंड की थी वो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज का रेवेन्यू था और उसमें फोर थाउजेंड रुपीज का अनरियलाइज्ड प्रॉफिट है। तो सबसे पहले हमने कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड में क्या करना है कि यहाँ पर थ्री सिक्सटी थाउजेंड रुपीज हमारे पास साकिब लिमिटेड कंपनी की कॉस्ट ऑफ सेल्स है, वन फोर्टी फुरकान लिमिटेड की है, इसमें से ट्वेंटी वो रेवेन्यू जो हमने यहाँ से लेस कर दिया, क्योंकि अगर एक कंपनी का यहाँ, यहाँ पे रेवेन्यू आ रहा था तो इसी तरह से फुरकान लिमिटेड के लिए वो परचेज थी, इसलिए यहाँ से इस ट्वेंटी को लेस करना जरूरी है। उसके बाद हमने इसमें अनरियलाइज्ड प्रॉफिट को ऐड कर दिया, क्योंकि यहाँ से जब ट्वेंटी दोनों साइड से लेस हो जाएगा तो उससे रिलेटेड जो प्रॉफिट है उसको हम इनकॉर्पोरेट करेंगे। यहाँ पे अनरियलाइज्ड प्रॉफिट हमेशा कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड में ऐड हो जाएगा। अब अगर मजीद क्वेश्चन की तरफ आएं तो देखें ऐसे कोई एडजस्टमेंट तो नहीं है जो कि कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड से रिलेटेड है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो नेक्स्ट जो है वो गुडविल की है और गुडविल जो है वो उसको कहा जाता है कि वो रिकॉग्नाइज की जाती है एज एन ऑपरेटिंग कॉस्ट। लेकिन साथ ही साथ थर्ड जो एडजस्टमेंट है उसमें कहा जाता है at the date of acquisition a fair value adjustment was made and this is resulted in an additional depreciation charge for the current year of 15,000 rupees. It is group policy that all the depreciation is charged to cost of sales. ये कहा जाता है कि जब एक्विजिशन की थी तो फेयर वैल्यू एडजस्टमेंट की गई थी, जिसके बदले में एक एडिशनल डेप्रिसिएशन अराइज हुई थी जो कि 15,000 रुपीस की थी और ग्रुप पॉलिसी के मुताबिक इसको कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड में चार्ज किया जाएगा। तो हमने मजीद क्या करना है कि इसमें 15 को ऐड कर देना है तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड का इसको हिस्सा बना देंगे। जब हमने इन तमाम का टोटल किया तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आ जाएगी 499,000 रुपीस की। अब यहाँ से रेवेन्यू में से कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड को जब लेस करेंगे तो ये आ जाएगा ग्रॉस प्रॉफिट। तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि 880 में से माइनस कर देंगे 499, तो ग्रॉस प्रॉफिट आ जाएगा 381,000 रुपीस का। तो यहाँ तक हमने consolidated statement of comprehensive income में ग्रॉस प्रॉफिट को कैलकुलेट कर लिया है। मजीद इसकी बाकी एडजस्टमेंट्स करने के लिए हम अगली वीडियो में देखेंगे कि किस तरह से consolidated statement of comprehensive income को कंप्लीट किया जाता है।